नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। My name is Sunny Verma. दोस्तों एक मिनट होल्ड करेंगे, मैं अपना मटेरियल एक बार यहाँ पर स्क्रीन पर प्रेजेंट कर लूँ, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। एक मिनट रुकिएगा प्लीज़ सभी, एक मिनट वेट करेंगे please, I request to all. तब तक आप शेयर कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। मुझे बस एक मिनट का समय दीजिए।
Party favorites or simple.
God bless you all, God bless you. हाथ में क्या हुआ? हाथ में चोट लग गई, वो लग गई थी। <laughs> चलिए चलिए माय डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे अनअकैडमी की। आप आगे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एमसीक्यूज के, मतलब ज्योग्राफी के, अच्छे से कीजिए, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है, अंडरस्टैंडिंग बहुत क्रिएट होती है इससे। God bless you, God bless you बच्चे। वो सीजर्स लग गई थी बस, ठीक है जी। <laughs> चलिए जी माय डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले आप देखना है कि डिफेंस विजय पथ, इसके अंदर एक मॉक टेस्ट होगा परीक्षण nda 1 2022 के नाम से। ये होगा मार्च 27 को। इसका लिंक मैं आपको टेलीग्राम चैनल टीम अर्पित पर प्रोवाइड कर दूंगा। माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत, ये जैसे कि देख पा रहे हैं आप, ये रिवॉर्ड्स बहुत कम देखने को मिलेंगे आपको। Rewards worth up to 20 lakh. तो जो फर्स्ट <clears throat> जो इसका विनर होगा उसको एक Laptop मिलने वाला है, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ को स्मार्टफोन मिलने वाले हैं, <clears throat> सिक्स टू फिफ्टी बच्चों को अमेजन वॉशर मिलने वाले हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस आपको स्कॉलरशिप 50,000 आपके nda ट्रेनिंग ईयर के अंदर भी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पर ईयर मिलने वाले हैं। और उसी के साथ साथ आपको सब्सक्रिप्शन भी मिलेगा, हंड्रेड परसेंट तक का सब्सक्रिप्शन आप मतलब डिस्काउंट मिल सकता है सब्सक्रिप्शन में। तो ये ज़रूर देना है आपने टेस्ट, 27 मार्च को है। और कल आपकी मैराथन रहेगी एक तो अनअकैडमी वॉरियर चैनल पर। अपार्ट फ्रॉम दिस आपको कल आकांक्षा nda टॉपर सेमिनार भी देखने को मिलेगा। तो क्यू आर कोड, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको स्कैन कर लीजिएगा, आप लैंड कर पाएंगे सीधा क्लासरूम में, ठीक है जी, सेमिनार में। वो बच्चे सीजर्स था हाथ में, वो थोड़ा सा स्लिप हो गया तो चले जी। <laughs> माय डियर फ्रेंड्स, चलिए शुरुआत करते हैं।
चले जी, पहला क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबल एमसीक्यूज के साथ। चले जी, arrange the following gases of the atmosphere in increasing order. हाँ जी, आज ज्योग्राफी करेंगे। Arrange the following gases of atmosphere in increasing order. तो आपके सामने ऑप्शंस हैं nitrogen, oxygen, carbon dioxide and argon. तो इंक्रीजिंग ऑर्डर के साथ सबसे पहले देखिए, एक ऑप्शन को देखते ही आपका मामला सेट हो जाना चाहिए। तो सारे बच्चे बोलो जोर से कि क्या है इसका आंसर। एक ऑप्शन देख लेंगे वही इसका आंसर है। ये तो पढ़ के ही होगी ना सारी चीजें, जल्दी से बता दीजिए प्लीज, है ना, बताइए बच्चों, शाबाश। इंक्रीजिंग ऑर्डर, हाँ C is the right answer. सबसे पहले CO2, फिर रेशियो बढ़ेगी, आर्गन आएगा थर्ड नंबर पे आता है, फिर आपका ऑक्सीजन है और सबसे ज्यादा है नाइट्रोजन, ठीक है, nitrogen, oxygen, argon, CO2 is the right increasing order my dear friend, increasing order, ठीक है। चले, wind in the southern hemisphere is deflected towards left. Southern hemisphere में लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्ट क्यों होती है winds? Temperature variation, rotation of the earth, difference in pressure या फिर डिफरेंस ऑफ वाटर कंटेंट। चले जी, हाँ जी, the right answer is rotation of the earth. जो आपकी अर्थ है वो रोटेट करती है west to east. West to east के रोटेशन के अंदर जो डिफ्लेक्शन है वो अलग-अलग होगा। यहाँ पर जीरो होगा आपका कोरियोलिस इफेक्ट या कोरियोलिस फोर्स, तो जिसकी वजह से यहाँ से विंड डिफ्लेक्ट करके लेफ्ट की तरफ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर पोल्स की तरफ कोरियोलिस इफेक्ट या कोरियोलिस फोर्स सबसे ज्यादा होता है। B is the right answer. Local thunderstorm nor'wester are prominent in. Nor'westers आपको दो जगह मिलते हैं, इंडिया और न्यूजीलैंड। तो नॉरवेस्टर अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो किस एरिया पर आकर हिट करेगा? It is Punjab, West Bengal, Andhra Pradesh और तमिलनाडु। एक सेकंड होल्ड करना यार, जस्ट होल्ड।
रॉबिन ब्रो, ये क्लास में ना एक बंदे को ब्लॉक करना है। हाँ, नाम तेरे को देखते पता लग जाएगा कमेंट्स पढ़ के, हरा लाल है। हाँ, नॉर्वेस्टर्स, नॉर्वेस्टर्स बच्चे आपके वेस्ट बंगाल, ठीक है जी। हम इसको काल बैसाखी के नाम से बुलाते हैं वहाँ लोकली, ठीक है। और ये वार्म विंड्स होती है इसमें और गेल फोर्स होता है इसमें, ठीक है, ठीक है। चलो जी, which of the following winds is incorrectly paired with the area in which it prevails? तो बर्ग विंड, अगर आपने वर्ल्ड जो विंड्स हैं लोकल विंड्स, उसका अगर आपने लिस्ट पढ़ा है अच्छे से तो आप देख के समझ जाएँगे कि बर्ग विंड अफ्रीका में मिलती है। क्या काराबुरान आपको Tarim basin of Sinkiang, it means आपका जापान रशिया की तरफ मिलती है क्या? Southerly busters New South Wales, hurricane, hurricanes New Zealand में मिलती है क्या? Anyone, anyone? My dear friends, hurricanes is a type of cyclone, it's not a local wind, right? Cyclones and anti cyclones gale force के साथ ही होते हैं। जब, जब, जब इस स्पीड को एक्सीड कर जाती है विंड तो हम उसको साइक्लोन्स कहेंगे। ये विंड, ये जो आपकी साइक्लोन्स हैं ये डेवलप हो सकते हैं लैंड पर भी और सी बॉडी पर भी, मतलब कि वाटर बॉडी पर भी, दोनों ही जगह, नदर्न हेमिस्फीयर में, सदर्न हेमिस्फीयर में भी। ये जब आपका आईटीसीजेड शिफ्ट होता है, हम ये भी कह सकते हैं कि जब आपका एनसो शिफ्ट होता है तब विंड हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहुत स्पीड में आती है, इतनी स्पीड के साथ, ठीक है।
तो हरिकेन्स आपको देखने को मिलेंगे नॉट न्यूजीलैंड, ये हालाँकि है तो ये साइक्लोन्स, तो हरिकेन्स आपको देखने को मिलेंगे पैसिफिक में, ठीक है, जापान की तरफ भी, कोरिया की तरफ भी हरिकेन्स बोलेंगे। टाइफून, सॉरी हरिकेन्स बोला जाएगा अमेरिका में, टाइफून बुलाते हैं यही जो मैं भी जब को जापान चाइना बुला रहा था इस तरफ को, और साइक्लोन इसको यूरोप में बुलाया जाता है। तो लोकल विंड्स का एक बार देखिएगा, नाम एक बार देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Consider the following statement. Either of the two belts over the ocean at about 30 degree is known as horse latitude. क्या horse latitude यहाँ पर होते हैं 30 डिग्री पर? Horse latitude are low pressure belt. क्या यहाँ पर 30 डिग्री पर लो प्रेशर है या हाई प्रेशर होता है, वो आप लोग बताएँगे इसमें से कि कौन सी स्टेटमेंट सही है, करेक्ट कौन सी है इनमें से। चलिए फटाफट से बताइए, पीडीएफ दे दूँ आपको, कोई बात नहीं, मिल जाएगी क्लास के बाद मिल पाएगी आपको, ठीक है जी। बताइए, शाबाश। उफ राम, क्या हो रहा है। चलो my dear friend, only one, क्योंकि यहाँ पर हाई प्रेशर होता है, this is a high pressure belt और इसको हॉर्स लैटिट्यूड कहते हैं। 30 डिग्री 25 भी कह सकते हैं, 35 भी कह सकते हैं, जब आईटीसीजेड या प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होते हैं ऊपर नीचे। तो हॉर्स लैटिट्यूड 25 से 35 के बीच में, ठीक है, बीच में। Warm dry winds blowing down the east slopes of Rockies, Rockies के ईस्ट साइड में वार्म विंड डाउन स्लोप्स आती है, जो कि डाउन स्लोप्स हम कैटाबैटिक विंड्स भी कहते हैं जिसको, ठीक है। अब ये कैटाबैटिक विंड्स जो है वार्म रहेगी हमेशा ही, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर डे टाइम की बात किया जाए तो सन रेज डायरेक्ट यहाँ पे पड़ रहे हैं, ड्राई तो वो हो जाएगी क्योंकि इतनी हाइट पर आकर के रेनफॉल वो करेगी, देन वेट लूज होने के बाद it will subsequently come down. तो इसको हम रॉकीज में क्या कहते हैं?
वो होता है धक धक। मिस्ट्राल, नॉरवेस्टर, फोन या शिनुक। मैं यहाँ पर एक चीज आपको, हाँ हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर आई थिंक आप लोगों ने किया हुआ है ये। चलिए हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर, शिनुक हेलीकॉप्टर हमने अमेरिका से लिया है, अमेरिका में है रॉकीज, वार्म विंड शिनुक, ठीक है। अरे जबरदस्त, thank you. The study of the process of atmosphere is called astrology, meteorology, seismology, astronomy. हाँ जी, पेपर का लेवल हाई आएगा, समझ रहा हूँ मैं बात को, समझ गया मैं। हाँ जी, the process of the atmosphere is called meteorology. The study of the processes of atmosphere is called meteorology. Consider the following statement. Tropical cyclone have circular isobars. Circular isobars. For example, ये आपका मैप है, यहाँ पर एशिया है, एशिया में ये इंडिया है, इधर बे ऑफ बंगाल है, इधर का कंट्रीज है। अब डायरेक्ट यहाँ पर सनरेज रहेगी इस पर्टिकुलर एरियाज में, कब? 21 जून, जिसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर लो प्रेशर बनेगा। तो जहाँ पर प्रेशर एक जैसा होता है वहाँ पर ये इसको ज्वाइन कर दिया जाता है, ठीक है। तो नदर्न हेमिस्फीयर तो आपको दिख गया ही, क्या कह रही है कि tropical cyclones have circular isobars, tropical cyclones originate entirely within the tropical air mass, the intensity and magnitude, magnitude of hurricanes generally exceed those of typhoon, tropical cyclones are more destructive than the western disturbances. इनमें से सही चीज क्या है? पहली, दूसरी, तीसरी, मतलब फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ में से कित-, कौन कौन से ऑप्शन सही है बच्चे, फटाफट से बताइए। कुछ नहीं बच्चे, वो हल्का सा सीजर्स लग गए थे। आ, आ। चलिए जी माय डियर फ्रेंड, देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन्स सर्कुलर आइसोबार्स मैंने आपको बना करके दिखाए हैं, आइसोबार्स वो सर्कुलर ही होते हैं क्योंकि लो प्रेशर, अच्छा क्या होता है कि इसके अंदर जो आइसोबार्स है ना, इसके बीच में होता है ग्रेडियंट फोर्स। अगर यहाँ पर जो, अ, अगर ये नैरो है तो यहाँ पर विंड स्पीड ज़्यादा होगी, विंड स्पीड से चलेगी। अगर ये गैप ब्रॉड होगा तो विंड स्पीड वीक हो जाएगी। तो साइक्लोन्स क्या है, यहाँ पर जो आइसोबार्स हैं वो स्टीप होते हैं जनरली, तो स्पीड बहुत ज़्यादा रहती है।
तो tropical cyclones have circular isobar is right. Tropical cyclone originate entirely in the tropical air mass, 30 degree north and south के बीच में ट्रॉपिकल साइक्लोन्स। इंटेंसिटी ये रॉन्ग है क्योंकि hurricane and typhoon both are subsequently same, अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग नाम से जरूर बुलाया जाता है, हालाँकि इनका करेक्टर एक जैसा ही होता है, ठीक है। हाँ मैं ठीक हूँ एकदम बच्चे, वो अभी नहीं बता सकता मैं। Tropical cyclone are more destructive and yes, 1 to 4 is the right answer. Which one among the following forces is most powerful in determining movement of wind including its velocity? अभी जस्ट मैंने आपको बताया, gravitational force, centrifugal force, frictional force, pressure gradient force, जो कि विंड स्पीड और उसकी वेलोसिटी को डिटरमिन करते हैं। क्या है अभी जस्ट बताया मैंने, अगर आपने ध्यान से सुना हो तो। चलिए शाबाश, फटाफट से। I request you all to please be serious because ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आप सभी देख पा रहे हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन है ये। चलिए शाबाश। अनुज कुमार, वो आपने कोई दूसरा आई थिंक मिक्सअप हो गया है आपके साथ, आपके हिसाब से कोई मिक्सअप हो गया है। चलिए D pressure gradient force, absolutely right. Just सुना आपने कि जो आइसोबार्स हैं, आइसोबार्स क्या है, प्रेशर्स एक जैसा है, उनकी लोकेशंस को ये लोकेट कर देते हैं। For example this is a location और यहाँ पे प्रेशर एक जैसा है, तो इसको एक ही लाइन से हमने यहाँ पर लो प्रेशर बना हुआ है, कितना लो बना हुआ है इनको ज्वाइन कर दिया। यहाँ पर भी लो प्रेशर है, उसमें कितना प्रेशर वहाँ पर आपने आइसोबार्स, सॉरी अपना, अपना बैरोमीटर कितना प्रेशर शो कर रहा है, तो उसको ज्वाइन कर दिया। अब ये जो ब्रॉडनेस है ना इसके बीच में, अब ये दो आइसोबार्स के बीच में प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स, ग्रेडियंट क्या है आपका, अगर तो ये स्टीप है तो स्पीड ज्यादा रहेगी, ये ब्रॉड है तो वीक रहेगी स्पीड, ठीक है। एक प्रेशर एरिया से दूसरे प्रेशर एरिया के बीच में विंड स्पीड डिटरमिन करता है आपका प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स। बस चोट लग गई। Atmospheric humidity is measured by, humidity की कौन से इंस्ट्रूमेंट से मेजर की जाती है? साइक्रोमीटर, अनेमोमीटर, लाइसीमीटर, हाइड्रोमीटर। हाँ जी बिल्कुल होगी, क्लास क्यों नहीं होगी।
चलिए जी, atmospheric humidity is measured by psychrometer, इसको हाइग्रोमीटर भी कहा जाता है, ठीक है। अनेमोमीटर विंड स्पीड के लिए होता है, लेसीमीटर आपकी सॉइल डिटर्मिनेशन के लिए होता है, हाइड्रोमीटर आपके वाटर प्रेशर चेक करने के लिए, ठीक है। Hygro. Which is the warmest layer of atmosphere? सबसे वार्मेस्ट कौन सी है? थर्मो, ट्रोपो, स्ट्रेटो, मेसो। बताइए शाबाश। Thermosphere, yes absolutely right. एक बार देखिए जिन्हें नहीं मालूम, हम जितना हाइट पर जाते रहेंगे उतना ही प्रेशर चेंज होता रहो, होता रहेगा। ट्रोपोस्फेयर में हम हाइट में जाएँगे तो प्रेशर क्या होगा? प्रेशर डिक्रीज होगा, I am sorry temperature decrease होगा हाइट के साथ। यहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज होगा, यहाँ पर अगेन टेम्परेचर डिक्रीज होगा, यहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज होता ही रहेगा, होता ही रहेगा, होता ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर दो चीजें देख रहे हैं, ये जो लेयर है इसको हम ट्रोपोपोज बुलाते हैं, दिस इज ट्रोपोपोज। ट्रोपोपोज के अंदर जो टेम्परेचर है वो आपका माइनस फिफ्टी सेवन डिग्री रहता है, माइनस फिफ्टी सेवन। यहाँ पर जीरो डिग्री है, यहाँ पर आपका माइनस वन जीरो वन डिग्री के आसपास रहता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ये भी पूछते हैं कभी-कभी यूपीएससी कि which of the following layers maintain the zero degree, वो आपका है स्ट्रेटोपोज के अंदर। Now stratopause is a part of mesosphere, ठीक है, तो यहाँ पर मेसोस्फीयर ही आएगा आपका। तो यहाँ पर दो चीजें हैं, नाउ स्ट्रेटोपोज मेंटेन करता है, थोड़ा सा ऊपर जाएँगे जीरो डिग्री रहता है, तो mesopause, sorry mesosphere and stratopause दोनों ही आंसर ठीक है, दोनों होंगे तो आपने स्ट्रेटोपोज करना है पहले, ठीक है, right. Minus fifty seven, zero degree, minus one zero one, हर एक पोज के अंदर। This is your mesopause, this is your stratopause, this is your tropopause, right. यहाँ पर जो एवरेज टेम्परेचर है अर्थ का वो है minus sorry eighteen degree to twenty five degree, this is the average temperature of earth, मतलब सरफेस के पास, ठीक है जी, गॉट इट। अगर समझ आ गया है तो एक बार लाइक करेंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर लाल लाल दिलों से भर देंगे इसको।
ठीक है, एक बार भर के दिखाइए, ढेर सारा प्यार मोहब्बत जरा बरसाइए। जेट स्ट्रीम्स, जेट स्ट्रीम्स आपका बच्चे ये ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपो। टूटे हुए दिल मत भेजो, साबुत भेजो, जुड़े हुए। चलिए, which of the following statement is not true? आपने इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। They blow from the horse latitude to the doldrums, they are deflected to the right to become southeast trades in the southern hemisphere, they are constant in strength and direction, they sometimes contains intense depression. बहुत ही लाजवाब तरीके से इसका आंसर आप दे दीजिए क्योंकि बहुत ही आसान है। चले जी, स्ट्रेटोस्फीयर को हिंदी में कहते हैं, नो आइडिया। हाँ जी, माय डियर फ्रेंड्स, राइट में नहीं लेफ्ट में डिफ्लेक्ट होती है सदर्न हेमिस्फीयर में, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो बी सही आंसर होगा आपका। ठीक है जी, ये क्योंकि इनकरेक्ट पूछ रही है, राइट। चले, choose the correct option from the correct sequence of the layers of atmosphere. Last year ही पूछा गया है ये क्वेश्चन, तो बताइए जरा इसका आंसर क्या है। हाँ जी, sequence of layers of the atmosphere, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, ठीक है जी, आयनोस्फीयर भी इसी के अंदर आएगी, एंड देन एक्सोस्फीयर, ठीक है। So D is the right answer. Tropo, strato, meso, iono, exo. Exo means space itself, ठीक है जी। Which of the following is especially true of anticyclones in the southern hemisphere? Which one of the following is especially true of anticyclones in the southern hemisphere? हाँ जी, एंटीसाइक्लोन्स। पहले मैं आपको एक फॉर्मूला बता दूं, उसके बाद बात करेंगे। ANC, देखिए, जो बच्चे सुनते आए हैं, समझते आए हैं, पढ़ते आए हैं, उन्हें मालूम है कि anti cyclones in northern hemisphere are clockwise, cyclones in northern hemisphere are anti clockwise. Southern hemisphere में बिल्कुल इसका अपोजिट होगा। क्या होगा? Anti cyclones in southern hemisphere moves anti clockwise, cyclones in southern hemisphere moves clockwise. ठीक है, ये देखिए एक बार आपको लिखनी पड़ेगी चीजें, मैप देख करके पता लगाना पड़ेगा कि साइक्लोन्स क्लॉकवाइज और anti cyclo anti clockwise northern hemisphere and southern hemisphere respectively किस तरीके से घूमते हैं। मैंने बता दिया आपको, ठीक है जी। अब यहाँ पर आपने बताना है कि is true of anti cyclones, the air moves in a circular manner. अच्छा, एंटी साइक्लोन्स की मैं आपको बात बता दूँ, एंटी साइक्लोन्स कहा जाता है कि जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड जाती ना, और जिसके पास गेल फोर्स है, it means 63 kilometres per hour की स्पीड से चल रही है, उसको हम ये नहीं कहेंगे कि वो सर्कुलेटरी ही होगी, ठीक है। तो anti cyclones generally are, are not, are not generally in a circular manner, ठीक है। Pressure decrease from the outside to the centre, outside to centre pressure decrease होगा नहीं बच्चे, outside to centre pressure increase होगा, क्योंकि हाई प्रेशर होगा सेंटर में एंटी साइक्लोन के, जहाँ से एक पर्टिकुलर आइसोबार से जहाँ पर हाई प्रेशर बना हुआ है वहाँ से आउटवर्ड डायरेक्शन में विंड जा रही है, ठीक है। 30 डिग्री की तरफ, 30 डिग्री से 0 डिग्री की तरफ और 60 डिग्री की तरफ, ठीक है। तो pressure decrease from the outside to the centre is the wrong statement. They often form over continent, which one of the, अच्छा ये भी रॉन्ग है। They often form over continent, नहीं ये वाटर पे भी हो सकती है। The air moves in an anti clockwise direction, southern hemisphere में क्या बुलाया अभी, anti cyclones in southern hemisphere are anti clockwise, तो दिस स्टेटमेंट इज राइट। एक बार लिख दूँ, लिख देते हैं। एक है साइक्लोन, एक है एंटी साइक्लोन। राइटिंग में थोड़ी साफ करूँगा अपनी, एक मिनट दीजिए मैं लिख देता हूँ। एक है बच्चे साइक्लोन, एक है anti cyclone. Cyclone northern hemisphere में कैसे घूमेगा? Cyclone in northern hemisphere are anti clockwise, तो इसका अपोजिट क्या हो गया सदर्न हेमिस्फीयर में?
clockwise, anticyclones in northern hemisphere are clockwise, anticyclones in southern hemisphere are anti-clockwise. ठीक है जी, लिख दिया, देख लो। Countries favourably influenced by westerlies. अब जो बच्चे पढ़ते आए हैं, समझते आए हैं, उन्हें मालूम है कि वेस्टर्लीज 30 डिग्री से डेवलप होकर के लो प्रेशर एरिया की तरफ जाती है। इट मीन 60 की तरफ भी जाती है और 30 की तरफ भी जाती है, नहीं सॉरी 60 की तरफ जाती है, 30 की तरफ तो ट्रेड विंड्स आती है। तो 30 से 60 के बीच में जो कंट्रीज आएगी वो वेस्टर्लीज एक्सपीरियंस करेगी। नहीं कोई दिक्कत नहीं बच्चे। तो western Europe, British Europe and east of US, south west Africa and south Chile and New Zealand. तो western Europe, British Columbia and east of US, south west Africa and Chile and New Zealand, तीनों ही कंट्रीज आपके 30 से 60 के बीच में आएगी। इट मीन्स टेम्परेट कंट्रीज में आपको वेस्टर्लीज एक्सपीरियंस होगी। तो ऑल आर दीज या ऑल ऑफ दीज। ठीक है जी। होली है कई इलाकों में, आज होली है। अरे ऐसा तो बहुत कंफ्यूजन हो जाएगी गब्बर सिंह को, क्योंकि सांबा से पूछता है कब है होली कब। The hot and dry winds that helps in the ripening of grapes in the Alps. तो hot and dry winds Alps में कौन सी होती है? शिनुक तो नहीं होती क्योंकि वो तो यूएस में होती है। मिस्ट्रल, फोन और रोरिंग फोर्टीज के बारे में बता दीजिए। रोरिंग फोर्टीज जनरली आपकी विंड्स विद हाई स्पीड, इसको 40 डिग्री पर रोरिंग फोर्टीज कहा जाता है, 50 डिग्री पर फ्यूरियस फिफ्टीज कहा जाता है, 60 डिग्री पर श्राइकिंग सिक्सटीज कहा जाता है। तो foehn is a hot wind, this is hot, mistral is cold. B is the right answer. Foehn is hot and dry. और जो पढ़ते आए हैं ऑलरेडी पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन को, फिर भी गलत जवाब, जवाब दे रहे हैं तो रिवीजन करनी है आप लोगों को। What is the percentage of nitrogen in atmosphere of the earth? कितनी परसेंटेज है जी बताइए, पचासी है कि पचहत्तर है? <laughs> सी और डी में से बताइए। सेवन, सॉरी, सेवेंटी फाइव कह रहा हूँ मैं, सेवेंटी एट है कि एट्टी फाइव है? चलिए जी शाबाश, जल्दी से। एनीवन? सी, पक्की बात। चलिए ठीक है, 78.03% is the right answer. Nitrogen क्या करती है? डेल्यूट करती है आपके ऑक्सीजन को, तो हम इनहेल कर पाते हैं उसे, ठीक है जी। चलो जी, at low elevation which among the following clouds are to be found. अब आप सभी जानते हैं कि क्लाउड फॉर्मेशन सिर्फ और सिर्फ ट्रोपोस्फेयर में ही हो सकता है, तो मीन सी लेवल से लेकर के आप कितनी हाइट पर जा सकते हैं? 12,000 मीटर्स की हाइट पर, ठीक है, 12 किलोमीटर, 13 भी 14 भी जा सकते हैं, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि साइरस जो कि यहीं पे मिलते हैं, हाई क्लाउड्स होते हैं, क्यूमुलस नहीं, पहले आएगा स्ट्रेटस आएगा, नहीं सॉरी क्यूमुलस ही आएगा, फिर आएंगे आपके स्ट्रेटस। तो इसके अंदर एक क्लाउड होता है निम्बोस्ट्रेटस जो बारिश करता है, सबसे नीचे वो होता है, क्योंकि एयर कं-, वाटर कंटेंट उसमें ज़्यादा होता है, ब्लैक कलर के होते हैं वो, ठीक है जी। तो दिस इज योर निम्बस, सबसे लोएस्ट एलिवेशन पर। द जेट एयरक्राफ्ट, बच्चों वाला क्वेश्चन है तो ये कतई बच्चों वाला भाई साहब। चलो जी, jet aircraft fly easily and smoothly in the lower stratosphere. What could be the appropriate explanation? There are no cloud or water vapor in the lower stratosphere. There are no vertical winds in the lower stratosphere. दोनों में से स्टेटमेंट दोनों ही ठीक है, क्योंकि जितने भी वेदर फिनोमिनाज होते हैं वो होते हैं आपके ट्रोपोस्फेयर में। आपके cloud formation, rainfall, winds, thunder, hail, सभी चीज़ें आपके ट्रोपोस्फेयर में होते हैं। एकदम स्टैटिक रहता है aeroplane in the lower stratosphere, क्योंकि वहां पर विंड स्पीड डिस्टर्ब करने के लिए नहीं है। दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, सही है, ठीक है। बच्चों वाला था ये तो बहुत आसान।
The intensity of insolation depends on, insolation sun rays को कह रहा है वो, तो सन रेज की जो इंटेंसिटी है वो क्या चीज डिटरमिन करेगी? Altitude, nature of terrain, wind या फिर लैटिट्यूड? हाँ जी, क्लाउड बस्ट होता ही नहीं है, वो क्लाउड बस मूव नहीं कर पाता है ओरोग्राफिक रेनफॉल में, तो पीछे से विंड स्पीड की वजह से प्रेशर आता रहता है, तो all of a sudden release कर देता है वो वाटर कंटेंट, जिसको हम रिलीफ भी कहते हैं, सडन रिलीफ भी कहते हैं, वो क्लाउड बस्ट होता है। एल टी व्लॉग्स हिंदी में तो बच्चे नहीं है मेरे पास क्वेश्चन ना, हमारी पहले भी बात हुई है इसके ऊपर। तो लैटिट्यूड्स ही आपके टेम्परेचर एरियाज को बनाता है, टेम्परेचर जोन्स को बनाता है, ठीक है। जैसे कि आप जानते हैं 0 degree, 30 degree, 60 degree, this is 90 degree, south pole, north pole, this is your Arctic circle, arc, this is your Arctic circle, this is your Antarctic circle, this is your Capricorn, this is your Cancer, this is 0 degree equator, ठीक है। नाउ विंड्स, अब प्रेशर एरिया की बात करें तो this is low pressure, this is high pressure, this is low pressure, this is high pressure. Again यही बनेगा मिरर इमेज भी यहाँ पर, तो high pressure to low pressure winds move करेगी, ठीक है जी। मैंने हालाँकि उल्टा बना दिया इसको, ऐसे बनाना चाहिए था इस डायरेक्शन में। तो दिस इज ईस्टर्लीज, जिसको हम ट्रेड विंड्स भी कहते हैं, दिस इज आल्सो ईस्टर्ली, जिसको ट्रेड विंड्स कहते हैं। यहाँ पर बन रहा है आपका डोल ड्रम्स, कहाँ से? 10 डिग्री, 10 डिग्री यहाँ पर, 10 डिग्री यहाँ पर, डोल ड्रम्स। 30 डिग्री से ऊपर 5, ऊपर 5 नीचे मान लो, दिस इज हॉर्स लैटिट्यूड, ठीक है, हाई प्रेशर एरियाज में। तो लैटिट्यूड की बात यहाँ पर ऐसे हो रही है, मैं कहाँ से कहाँ चला गया, बात ये हो रही है कि इसको इस पर्टिकुलर एरिया पर डायरेक्ट सनरेज आती है तो इसको हम बुलाएँगे क्या, टॉरिड जोन या ट्रॉ-, ट्रॉपिकल जोन भी कहेंगे। This is your temperate zone, this is your frigid zone. Mirror image बनाएँगे सदर्न हेमिस्फीयर में भी, ठीक है।
तो latitude my dear friend. The innermost layer of earth is known as, the innermost layer of earth, जहां पर आपको निकल प्लस आयरन मिलता है उसको क्या बुलाया जाता है? <clears throat> किसी, किसी भी स्टेट में, उससे फर्क नहीं पड़ रहा है, दोनों कंबाइंड क्या क्या बुलाएंगे हम। पीडीएफ मिल जाएगा बच्चे, दे देता हूँ after this class. Team Arpit Telegram channel join करेंगे सभी चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया अभी के अभी करेंगे, क्योंकि उसके डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। नहीं है, मैं कह दूंगा अर्पित सर को कल वाली क्लास में हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, तो my dear friends, inner most layer of earth जहां पर आपको निकल एंड आयरन कंटेंट मिलता है उसको बैरीस्फेयर कहा जाता है। जहां पर आपको पायरोक्लास्टिक मटेरियल पायरोक्सिन ज़्यादा मिलता है एंड, uh, एलुमिना ज़्यादा मिलता है, मैग्नीशिया ज़्यादा मिलता है, उसको हम बुलाएंगे मेसोस्फेयर। लिथोस्फेयर कंबाइंड कहा जाता है अपर, uh, मेंटल को और पूरे के पूरे क्रस्ट को। तो राइट आंसर यहाँ पर है बैरीस्फेयर। मैंने पहले ही बोला था आपको आयरन कहाँ मिलता है, निकल एंड आयरन पहले ही बोला था मैंने आपको, आपने शायद ध्यान से सुना नहीं। बैरीस्फेयर बुलाया जाता है my dear friends. My voice is very low, how? Hello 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 hello, am I audible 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 audible? आवाज आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है। हाँ जी, देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। Barysphere, nickel plus ferrum, this is pyrosphere, it is also called your mesosphere, this is your lithosphere, ठीक है जी। Which of the following statement is incorrect? Roaring forties, roaring forties are the southern latitude where westerlies are prevalent. Monsoon are local seasonal wind. Doldrums belt lie between 10 degree north and south. Horse latitude are found between trade winds and westerlies. Jacket उतार दो, उतार देंगे आफ्टर द क्लास. आवाज तो ठीक है ना, तभी तो हंस रहे हो आप सभी।
करते हैं कुछ इसका, आवाज़ तेज हो जाएगी, कुछ तो करते हैं इसका अभी, लेट मी चेक। हाँ जी, तो my dear friend, monsoon is not a local wind. ये लोकल लिखने के से स्टेटमेंट गलत हो गई, ये तो ट्रांस बाउंड्री है, ठीक है जी। What is true regarding jet streams? अच्छा, जेट स्ट्रीम्स क्या हो पहले मैं आपको बता दूं, दोबारा से समझ लीजिए एक बार। यहाँ पर सनरेज इंसोलेशन डायरेक्ट है, तो यहाँ पर क्या होगा, सैचुरेटेड एयर ऊपर की तरफ उठेगी, लाइट एयर मूव्स अप। तो ऊपर आने के बाद यहाँ पर ये जो आइसी क्रिस्टल्स में कन्वर्ट हो जाती है और ये विंड्स वेट गेन करने के बाद और अर्थ रोटेशन के जैसे यहाँ से मूव करती है, फिर ये सबस्यूम करती है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर दूसरी विंड भी कोलाइड होती है इससे, जो कि नीचे की तरफ आ रही है थर्टी डिग्री से, ठीक है, नीचे की तरफ आ रही है नाइन्टी डिग्री से, सॉरी, ठीक है, नहीं मैंने गलत बोल दिया, आ, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये सबस्यूम होएगी तो यहाँ पर हाई प्रेशर बनेगा थर्टी डिग्री पर, सॉरी मैंने थोड़ा सा उल्टा बोल दिया था, यहाँ पर जीरो डिग्री है, यहाँ पर बनेगा लो प्रेशर। तो ये जो विंड्स, सैचुरेटेड विंड्स ऊपर उठ करके लोअर ट्रोपोस्फेयर में यहाँ इकट्ठी हो जाती है, the mass of, uh, air in the upper troposphere, उसको हम जेट स्ट्रीम्स कहते हैं। अब जेट स्ट्रीम्स क्या करते हैं, अब आपने देखा होगा कि क्लाउड्स वगैरह चलते हैं, मूव करते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर, उनको मदद करती है डोलड्रम्स एक्चुअली, जो कि विंड्स अवेलेबल है लोअर ट्रोपोस, अपर ट्रोपोस्फेयर में, राइट। तो यहाँ पर ये क्या कह रहा है अब jet streams, high velocity winds. अच्छा यहाँ पर ना एक बात है, अ, अपना अनुज शर्मा, इसकी बात है, हाँ इसके ऑप्शंस रॉन्ग है, इसके ऑप्शंस आपके हैं one and three, this is the right answer, क्योंकि high speed high velocity winds है अपर ट्रोपोस्फेयर में, ठीक है, ये मेसोस्फेयर लिखा हुआ नहीं है, इसकी जगह ट्रोपोस्फेयर होना चाहिए था, और ये जैसे ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये वन एंड थ्री सही है इसमें से, ठीक। Dry winds Santa Ana blows in Siberia, Argentina, Switzerland, California. Right answer is California. Which of the following is a type of planetary wind? इनमें से प्लानिटरी विंड्स, परमानेंट विंड भी इनको कहा जाता है, कौन सी है बताइए बच्चे, शाबाश, come on, you guys can do it, you have to do this because आपने करना एग्जाम क्रैक, ठीक है जी।
Hmm? Westerlies is a type of, uh, permanent wind. Yes. Uh, monsoon is a seasonal wind. Loo is a local wind. और ये तो आपके थर्मल वेरिएशन से बनता है। A sudden fall in barometric reading, sudden fall, pressure एकदम से कम हो गया, तो इस चीज को, इससे क्या इंडिकेट हो रहा है? इट मीन्स एकदम लो प्रेशर हो गया, तो क्या इंडिकेट हो रहा है? रेन, स्टॉर्म, फाइन वेदर या फिर एक्सट्रीम कोल्ड। लो प्रेशर में स्पीड के साथ आती है विंड्स हाई प्रेशर एरिया से, तो अप्रोचिंग स्टॉर्म, तूफान आने वाला है अगर बैरोमेट्रिक रीडिंग के अंदर जो आपका फॉल देखने को मिला। ठीक है जी। Precipitation takes place when the sky is overcast with cloud, temperature of moisture in this temperature of moisture in air suddenly increase, temperature of moisture in air sharply decrease, wind begin to blow in a circular motion. तो प्रेसिपिटेशन, बारिश कब होगी बच्चे? बारिश तो तभी होगी ना जब स्नोफ्लेक्स तब्दील होंगे वाटर वेपर्स में या फिर वाटर ड्रॉपलेट में, और वो उनको होल्ड नहीं कर पाएगा क्लाउड और प्रेसिपिटेशन स्टार्ट हो जाएगी। तो B is the right answer. Temperature increase हो जाएगा जिसकी वजह से बारिश स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो वो तो जम जाएंगे ना फिर वापस। ठीक है, temperate cyclones bring along with them. Temperate cyclone की बात ये कर रहा है 60 डिग्री के पास, 60 डिग्री जहां पर दो एयर मास कोलाइड हो रहे हैं, जिसको हम फ्रंटल भी कहते हैं, जिनको हम फ्रंटल भी कहते हैं। ठीक है जी, तो टेम्परेट साइक्लोन्स हालांकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सदर्न हेमिस्फीयर दोनों में आते हैं, लेकिन आइसी क्रिस्टल्स ज़्यादा होते हैं उसके अंदर, जिसकी वजह से माइल्ड रेनफॉल हो पाती है, रेनफॉल बहुत कम हो पाती है, ज़्यादा नहीं हो पाती है। Which one of the following is the cloud that is dark grey or black found a very low height to bring the real rainfall? अभी बताया मैंने आपको, मैंने पहले भी बताया था इसको। चले जी, शाबाश।
बताओ जी। इसका करता हूँ इलाज, करना पड़ेगा इसका। Nimbus is the right answer, nimbostratus is the right answer. Which of the following is produced by rapid ascent of moisture, moist air? ये कह रहा है कि rapid ascent of moist air, जो गर्म हवा एकदम से ऊपर उठेगी तो उसकी वजह से क्या हो सकता है? फ्रॉस्ट, फॉग, हेल, स्नो। बस एक मिनट दीजिए। रॉबिन वो वापस आ गया बंदा, उसको ब्लॉक करना दोबारा। मैसेज तो कर रहा ना गलत। माय डियर फ्रेंड, जब हवा उठेगी गर्म ऊपर और क्लाउड से जा करके करेगी मर्ज, उस क्लाउड के अंदर तो आपके आइसी क्रिस्टल्स हैं, लेकिन जैसे ही हवा ऊपर जाएगी गर्म तो क्या होगा, इसका टेम्परेचर कम होगा। तो टेम्परेचर कम होने के वजह से ये आइसी ड्रॉपलेट्स के आसपास, मतलब एक ये न्यूक्लियस की तरह काम करेगा जो इसके अंदर आइसी क्रिस्टल्स है, तो इसका जो साइज है वो बड़ा हो जाएगा। कितना बड़ा हो जाएगा? फाइव एम एम से ज़्यादा हो जाएगा। जब ज़्यादा हो जाएगा तो ये होल्ड नहीं कर पाएँगे और ये नीचे गिरेंगे ओलो की फॉर्म में। ओले मतलब कि आपका हेल स्टोन्स, उसकी जब हेल स्टोन्स तो एक यूनिट है, हेल स्टॉर्म्स कहा जाता है जब ओले पड़ते हैं। तो आंसर क्या होगा आपका? आंसर होगा बच्चे आपका हेल। इसी के साथ मैं कर रहा हूं सेशन एंड, बिकॉज इन्वर्टर का सायरन बज गया, बार बार वो हूटर बज गया उसका। ठीक है जी, तो यू गाइस टेक केयर। ऐसे ही क्वेश्चंस मैं आपके साथ दूसरे सेशन में लाऊंगा। प्लीज शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरी मुलाकात होगी कल। जय हिंद, बाय बाय।